हेलो स्टूडेंट्स, अभी तक हम लोगों ने प्रीवियस लेक्चर में जो पढ़ा वो computer की हिस्ट्री, जनरेशन, क्लासिफिकेशन, ये सारी चीज़ें जो है main frame computer, super computer, micro computer, mini computer, type of computer, ये सारी चीज़ें हम लोग अपने प्रीवियस लेक्चर्स में पढ़ चुके हैं। उसको आप सारे, सारी वीडियोस जो है चैनल पे हैं, आप चाहें तो रिफ़र कर सकते हैं। आज हम लोग बात करेंगे working of a computer system, कि कोई भी computer सिस्टम कैसे काम करता है। तो सिंपली देखिए, अगर हम इसको एकदम बेसिक ढंग से समझना चाहें तो मान लीजिए computer सिस्टम में ये तीन चीज़ें बेसिक होती हैं। पहला ये हो गया आपका इनपुट, कि आप computer को जो इनपुट देंगे, ठीक है। दूसरा हो गया आपका यहाँ पे होती है प्रोसेसिंग, यानी कि जो भी हम, जो भी डेटा हमने इनपुट किया है उसकी प्रोसेसिंग, और यहाँ पे हमको मिलता है आउटपुट। तो कोई भी computer सिस्टम जो है वो बेसिकली इसी तरह, यही बेसिक प्रिंसिपल है उसके काम करने का, कि हम उसको कुछ डाटा इनपुट करते हैं इनपुट डिवाइसेस के थ्रू। इनपुट डिवाइसेस क्या होती हैं, प्रोसेसिंग यूनिट क्या होती है, आउटपुट यूनिट क्या होती है, ये सारी चीज़ें अभी हम डीप में डिस्कस करेंगे। तो computer में क्या होता है कि पहले हम कोई भी डाटा इनपुट देते हैं, फिर उसकी प्रोसेसिंग होती है, और फिर हमको यहाँ पे जो भी रिक्वायर्ड आउटपुट है वो मिलता है। जैसे फॉर एग्जांपल हमने कहा कि मान लीजिए हमें दो नंबरों को सम करना है, हमें two plus three is equal to five ये रिजल्ट चाहिए। तो computer में हम पहले इनपुट क्या करेंगे, टू और थ्री हम इनपुट कर देंगे, ठीक। यहाँ पे उसकी प्रोसेसिंग होगी, मतलब two plus three is equal to five आएगा, और फिर ये फाइव हमें आउटपुट डिवाइस पे दिखाएगा, चाहे मॉनिटर पे, चाहे अगर प्रिंट आउट ले रहे हैं प्रिंटर पे। तो ये बेसिक वर्किंग होती है computer की, कि सबसे पहले हम डेटा इनपुट करते हैं, जो कुछ भी डेटा हमें इनपुट करना है, फिर प्रोसेसिंग यूनिट क्या करती है, उसको प्रोसेस करती है, और जो भी कमांड, जो भी इंस्ट्रक्शन हम देते हैं कि उस डेटा पे क्या काम होना है, और वो काम करने के बाद जो रिजल्ट रहता है वो आउटपुट यूनिट को पास कर देती है। तो this is the basic working of computer. अब इसके बाद हम बात करेंगे कि देखिए इनपुट डिवाइसेस, आउटपुट डिवाइसेस और प्रोसेसिंग यूनिट, ये अभी हम डीप में डिस्कस करेंगे। पहले हम लोग बात करते हैं प्रोसेसिंग यूनिट। तो देखिए प्रोसेसिंग यूनिट में बेसिकली क्या होता है, प्रोसेसिंग यूनिट को आप तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। इसमें तीन मेन कंपोनेंट होते हैं। एक तो हो गया आपका, सबसे पहले तो होता है स्टोरेज।
स्टोरेज, जहाँ पे हम जो डेटा इनपुट करते हैं वो स्टोर होता है। उसके बाद सेकंड होता है कंट्रोल यूनिट। सेकंड आप कह सकते हैं कंट्रोल यूनिट, ठीक। और उसके बाद जो थर्ड होता है वो होता है ALU, arithmetic and logic unit. तो थर्ड आप लिख सकते हैं A L U. A L U मतलब आप चाहते हो यहाँ पे लिख, A L U means arithmetic logic unit, ठीक। तो प्रोसेसिंग यूनिट के अंदर ये तीन मेन कंपोनेंट्स होते हैं, ठीक। और स्टोरेज से डेटा का आदान प्रदान कंट्रोल यूनिट में या कंट्रोल यूनिट का आदान प्रदान एएलयू में इस तरह होता है, ठीक। अब इसके बाद हम क्या करते हैं, इसके बाद हम ये करते हैं कि जब भी हम कोई भी इनपुट देते हैं, मान लीजिए हमने ये लिया, ये कोई भी इनपुट डिवाइस है जिससे हम डेटा इनपुट कर रहे हैं, किसको, प्रोसेसिंग यूनिट को, ठीक। तो वो डेटा सबसे पहले कहाँ जाता है, वो जाता है स्टोरेज में, ठीक है। जैसे हमने टू और थ्री इनपुट किया था, तो वो टू और थ्री जो हम कीबोर्ड से या किसी भी इनपुट डिवाइस से इनपुट करेंगे वो जाएगा कहाँ पे, स्टोरेज में, ठीक। स्टोरेज में फिर क्या होगा कि कंट्रोल यूनिट इस डेटा को यहाँ से लेने के बाद देखेगा कि भाई क्या होना है, तो टू प्लस थ्री होना है, प्लस मतलब अर्थमेटिक ऑपरेशन होना है। तो अर्थमेटिक ऑपरेशन का मतलब ये हुआ कि अर्थमेटिक एंड लॉजिक यूनिट में वो भेज देगा। यहाँ पे टू प्लस थ्री का फाइव होगा, फिर वो फाइव यहाँ पे आएगा, ठीक है, और फिर यहाँ से स्टोरेज में आएगा और स्टोरेज उसको आगे आउटपुट में, यहाँ पे आप चाहे तो एक आउटपुट यूनिट बना लें, ठीक है। यहाँ पे ये हो गया आउटपुट, ये वाला आउटपुट जो हमने बनाया था, ठीक। तो इस तरह मेन वर्किंग होती है कि कोई भी computer सिस्टम काम करता है। तो सिंपली आई होप कि आपको जो computer किस तरह काम करता है ये क्लियर हो गया होगा। इसमें देखिए, इसमें क्या होता है कि ये जो स्टोरेज है, कंट्रोल यूनिट है, एएलयू है, इसके देखिए इन सारे के बारे में मैं थोड़ा ब्रीफ में आपको बता देता हूँ, फिर आगे इसको डीप में डिस्कस करेंगे। तो इनपुट यूनिट जो होती है, इनपुट यूनिट किस लिए यूज होती है कि कोई भी डेटा अगर हमें इनपुट करना है, डेटा इनपुट करना है किसमें, computer में, तो उसके लिए ये इनपुट यूनिट यूज होती है डाटा इनपुट करने के लिए, ठीक। आउटपुट यूनिट क्या होती है, अभी इसकी बात करते हैं। आउटपुट यूनिट क्या होती है कि जो भी हमको प्रोसेसिंग का रिजल्ट आता है, ठीक है, जो भी रिजल्ट ऑब्टेन होता है, रिजल्ट ऑब्टेन्ड।
वो हम डिस्प्ले करते हैं किस पे, आउटपुट यूनिट पे। ठीक, अब आ जाइए प्रोसेसिंग यूनिट में। तो प्रोसेसिंग यूनिट में ये जो पहले चीज है स्टोरेज। स्टोरेज का काम क्या होता है कि डेटा को स्टोर करना, डेटा को स्टोर करना। इनपुट यूनिट ने भेजा तो भी उसने डाटा स्टोर कर लिया, आउटपुट को जो डाटा भेजना है वो भी यहाँ पे स्टोर होता है और बाद में आउटपुट पे चला जाता है। तो ये मेन काम होता है स्टोरेज का, ये मेमोरी डिवाइसेस होती हैं। उसके बाद कंट्रोल यूनिट क्या करता है, कंट्रोल यूनिट जो भी प्रोसेसिंग होनी है, या आप ये समझ लीजिए कि जो कंट्रोल यूनिट होती है, control unit it controls all the operations which is performed by the computer system. Control unit करता क्या करता है, कंट्रोल यूनिट सारे ऑपरेशन को कंट्रोल करता है जो इस computer के द्वारा परफॉर्म होनी है। ठीक, तो ये काम हो गया कंट्रोल यूनिट का। अब उसके बाद जो नेक्स्ट आता है आपका, जो हमने बताया था पहले, arithmetic and logic unit. Arithmetic देखिए बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है ये computer का, A L U, arithmetic logic unit. ठीक, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट क्या करता है, पहले हम अर्थमेटिक की बात करें। जितने भी आपके अर्थमेटिक ऑपरेशन होते हैं, जैसे एडिशन, सब्सट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, ये सारे जितने भी अर्थमेटिक ऑपरेशन होते हैं वो यहाँ पे परफॉर्म होते हैं। जैसे ये टू और थ्री हमने इनपुट किया था तो टू और थ्री ऐसे होते हुए इसके पास आ जाएगा, ये टू और थ्री को जोड़ के फाइव करेगा और फिर वापस देगा, वापस देगा, आउटपुट पे आ जाएगा। ठीक, तो जितने भी अर्थमेटिक ऑपरेशन होते हैं आपके, जैसे एडिशन हो गया, ठीक है, सब्ट्रैक्शन हो गया, मल्टीप्लिकेशन हो गया, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन हो गया, ये सारे ऑपरेशन अर्थमेटिक यूनिट में परफॉर्म होते हैं। उसके बाद हम लोग बात करते हैं लॉजिक की। ठीक है, तो जो लॉजिक अर्थ एएलयू जो होता है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, जितने भी लॉजिकल ऑपरेशन है, लॉजिकल ऑपरेशंस, वो यहाँ पे परफॉर्म होते हैं। ठीक है, लॉजिकल ऑपरेशन कौन से होते हैं, ठीक है, जैसे अभी देखिए मेरी कुछ वीडियो लॉजिक गेट्स पे और फंडामेंटल ऑफ लॉजिक सर्किट्स पे ऑलरेडी चैनल पे पड़ी हुई है, तो उसमें आपको पता चल जाएगा कि लॉजिकल ऑपरेशन क्या होते हैं। ठीक है, जैसे एंड ऑपरेशन है, ठीक है, और ऑपरेशन है, नॉट ऑपरेशन है, ठीक। अगर सिंपल लैंग्वेज में आप इसको समझना चाहें तो ऐसे समझ लीजिए, एंड ऑपरेशन क्या होता है, जब दो वेरिएबल्स को हम मल्टीप्लाई करते हैं तो ये एंड ऑपरेशन होता है। तो ये ऑपरेशन, ये चूंकि ये जो ऑपरेशंस हैं ये कर, ये किस किस अलजेब्रा के ऑपरेशन है, ये ऑपरेशन है बूलियन अलजेब्रा के, बूलियन अलजेब्रा। इसकी सारी वीडियोस अलजेब्रा, सारी वीडियोस चैनल पे पड़ी हुई हैं, आप चाहे तो उसको रिफर कर सकते हैं, आपको क्लियर हो जाएगा बूलियन अलजेब्रा क्या है और ये ऑपरेशंस क्या है, ठीक। तो सिंपली आप ये समझ लीजिए ये सारे ऑपरेशन भी एएलयू के अंदर ही परफॉर्म होते हैं। जैसे एंड ऑपरेशन हमने बताया, ऐसी और ऑपरेशन है वो क्या करता है, x plus x equal to x, ये और ऑपरेशन कहलाता है, ये एंड ऑपरेशन कहलाता है, ठीक। सिमिलरली नॉट ऑपरेशन क्या करता है कि जो भी आप सिग्नल देंगे उसका उल्टा, वन आप इनपुट करोगे तो जीरो दे देगा और जीरो इनपुट करोगे तो वन दे देगा। तो x अगर आप इनपुट करोगे तो ये आपका x बार दे देगा, ठीक। तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि आप बूलियन अलजेब्रा के रिगार्डिंग जो भी वीडियोस पड़ी हुई हैं चैनल पे, उसको अगर आप उनमें से बेसिक वीडियो आप पढ़ लेंगे कोई भी इंट्रोडक्शन वाली, तो बूलियन अलजेब्रा मैं ये लिख भी दे रहा हूं आपको, बूलियन अलजेब्रा, इससे रिलेटेड जो भी वीडियो चैनल पे पड़ी हुई है उसको आप पढ़ लेंगे तो आपको ये लॉजिक ऑपरेशन क्या होते हैं ये क्लियर हो जाएगा। तो जितने भी अर्थमेटिकल और लॉजिकल ऑपरेशंस होते हैं वो computer के अंदर यहाँ पे एएलयू में, this is called arithmetic logic unit, यहाँ पे परफॉर्म किए जाते हैं। तो ये एक बेसिक तरीका है कि computer सिस्टम कैसे काम करता है। तो आई होप कि आपको ये वीडियो क्लियर हो गया होगा, इससे कंटेंट पसंद आए होंगे, computer कैसे काम करता है ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब इसकी जो इनपुट डिवाइसेस है, आउटपुट डिवाइसेस है, स्टोरेज मतलब मेमोरी डिवाइसेस है, इसके बारे में डिटेल में हम आगे आने वाले लेक्चर्स में पढ़ेंगे। तो आई होप कि आपको वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा है। अगर वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और कोई भी अगर आपको इसके रिगार्डिंग क्वेरी है तो आप कमेंट लाइन में कमेंट करके उसको पूछिए। और अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.